Wasim Jaffer ने world cup 2023 के लिए चुन लिया भारत का 15 का स्क्वाड। स्वागत है आप सभी का Sports Fact में और मैं हूं आपका अपना Divyanshu Jaiswal. 5 अक्टूबर से 19 नवंबर के बीच भारत में world cup खेला जाएगा। ओडीआई फॉर्मेट का ये world cup है और पिछला जो world cup 2019 का था वो इंग्लैंड ने जीता था, वो भी अपनी सरजमी पर। तो इस बार भारत का भारत का जो मैचेस हैं और पूरा जो world cup है पूरा इंडिया होस्ट कर रहा है, तो उम्मीद रहेगी कि टीम इंडिया इस world cup को उठाए और 2011 के बाद अब जाकर भारत world cup जीते और 2013 के बाद से जो आईसीसी ट्रॉफी का जो सूखा है पिछले 10 साल का, वो भारत खत्म करे। अब इसके लिए एक अच्छे स्क्वाड की ज़रूरत होगी, वो 15 खिलाड़ी जो भारत को world cup जिता सकते हैं। खैर, उसका जो अनाउंसमेंट है वो तो बीसीसीआई बाद में करेगी, वो लगभग 5 सितंबर तक world cup squad जो है वो आ जाएगा, क्योंकि एक महीने बाद ठीक world cup खेला जाएगा। तो 5 सितंबर लास्ट डेट है बीसीसीआई की तरफ से और उम्मीद करेंगे कि 4 से 5 सितंबर या फिर सितंबर के फर्स्ट वीक में जब एशिया कप चलता रहेगा उसी दौरान world cup का स्क्वाड भी आ जाए। पर उससे पहले वसीम जाफर जो पूर्व क्रिकेटर हैं, उन्होंने अपना जो 15 का स्क्वाड है वो बता दिया है। दरअसल इंडिया और वेस्टइंडीज़ के बीच चल रही टेस्ट सीरीज के दौरान जियो सिनेमा के थ्रू ही जब वसीम जाफर कमेंट्री कर रहे थे, वहां पर उन्होंने अपने 15 प्लेयर्स बता दिए कि उनके हिसाब से कौन से 15 खिलाड़ी होंगे जो world cup squad में रहेंगे टीम इंडिया के लिए। तो सबसे पहले रोहित शर्मा, शुभमन गिल तो रहेंगे रहेंगे, साथ ही साथ वसीम जाफर ने SHIKHAR DHAWAN को पिक किया है एज अ बैकअप ओपनर। तो उन्होंने SHIKHAR DHAWAN को रखा है बैकअप ओपनर के रूप में। वहीं मिडिल ऑर्डर में श्रेयस अय्यर हैं, के राहुल हैं, हार्दिक पांड्या हैं, रविंद्र जडेजा हैं, अक्षर पटेल को इंक्लूड किया है, साथ ही साथ कुलदीप यादव को भी इंक्लूड किया है, बट यूजी चहल को ड्रॉप कर दिया है वसीम जाफर ने स्क्वाड से। वहीं बात करें अगर फास्ट बॉलर्स में तो वहां पर शार्दुल को भी ऑलराउंडर के रूप में, हार्दिक पांड्या, शार्दुल और रविंद्र जडेजा और अक्षर पटेल, ये चार ऑलराउंडर्स वसीम जाफर ने पिक किए हैं। विकेट कीपर के रूप में वो चाहते हैं कि केएल राहुल विकेट कीपिंग करे और साथ ही साथ संजू सैमसन को भी उन्होंने अपनी टीम में पिक किया है as a backup wicket keeper. अब अगर बात करें फास्ट बॉलिंग लाइनअप की तो वहां पर मोहम्मद सिराज हैं, मोहम्मद शमी हैं, जसप्रीत बुमराह भी हैं और ये कुछ खिलाड़ी हैं जिनमें से उन्होंने कहा कि मैं अपनी प्लेइंग 11 में सिराज प्लस बुमराह को रखना चाहूँगा और बाकी स्पिनर्स यानी कि रविंद्र जडेजा और कुलदीप यादव प्लस हार्दिक पांड्या। तो इस तरह से 5 से 6 बॉलर्स का इस्तेमाल वसीम जाफर करने वाले हैं प्लेइंग 11 में और बाकी ये पूरा बैटिंग ऑर्डर है जो उन्होंने पिक किया, जिसमें संजू और SHIKHAR DHAWAN को अपने स्क्वाड में वसीम जाफर ने इंक्लूड किया है। अब आपकी क्या राय है, क्या आप वसीम जाफर के स्क्वाड से सहमत हैं? आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए।